जय माता दी। आज शनिश्चरी अमावस्या है और भाद्रपद महीने की अमावस्या है, जिसे पिठोरी अमावस्या और कुश ग्रहणी अमावस्या भी कहते हैं। आज की इस वीडियो में सुनिए अमावस्या की कथा। मत्स्य पुराण के अनुसार जब भगवान विष्णु ने वराह अवतार धारण किया था और हिरण्याक्ष का वध किया था, फिर से पृथ्वी को समुद्र से निकालकर जब सभी प्राणियों की रक्षा की थी, उस समय जब भगवान वराह ने अपने शरीर को झटका था, तब उनके शरीर के कुछ रोम धरती पर गिर गए थे। मान्यता है कि उन्हीं रोमों से धरती पर कुश की उत्पत्ति हुई। इसी कारण से कुश बहुत ही पवित्र मानी जाती है। दरअसल कुश एक प्रकार की घास होती है। कुश से जुड़ा हुआ एक और प्रसंग है। एक समय की बात है, जब गरुड़ देव स्वर्ग से अमृत कलश लेकर आ रहे थे, तब उन्होंने कुछ देर के लिए उस अमृत कलश को जमीन पर कुशा पर रख दिया था। इस पर अमृत कलश रखने के कारण ये पवित्र भी माना जाता है। महाभारत काल में सूर्यपुत्र कर्ण ने अपने पितरों का तर्पण करने के लिए कुश का प्रयोग किया था। तब से मान्यता है कि जो भी व्यक्ति कुशा धारण करके अपने पितरों का श्राद्ध करता है, उसके पितरदेव उससे तृप्त हो जाते हैं। जिस कुशा घास में पत्ती हो, आगे का भाग ना कटा हो और हरा हो, वह कुश देवताओं और पितरों की पूजा के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। शास्त्रों के अनुसार कुशा को इस अमावस्या पर सूर्योदय के समय लाना चाहिए। अगर आप सूर्योदय के समय कुशा ना ला पाए तो फिर उस दिन के अभिजीत या विजय मुहूर्त में घर पर लाना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त और विजय मुहूर्त दोनों की ही जानकारी हमारे चैनल पर अमावस्या की तिथि और शुभ मुहूर्त वाली वीडियो में है। अगर आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। इस कुशा का उपयोग जब सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो तो उस समय भी किया जाता है। ग्रहण के समय यदि कोई प्रेग्नेंट लेडी कुशा के आसन पर बैठे या कुशा की अंगूठी धारण करे तो उस पर ग्रहण से होने वाला कोई भी बुरा असर नहीं पड़ता है। और यदि घर में कोई बीमार हो, बुजुर्ग हो, तो ऐसे लोगों को भी ग्रहण के समय कुशा से निर्मित अंगूठी या फिर कुशा का आसन धारण करना चाहिए। कुशा के आसन पर बैठकर आप ग्रहण के समय किसी भी मंत्र का मानसिक जाप भी कर सकते हैं। अब जानिए कि भाद्रपद अमावस्या को पिठोरी अमावस्या क्यों कहते हैं। दरअसल पिठोरी अमावस्या को लेकर एक धार्मिक कथा भी प्रचलित है। कहा जाता है कि एक परिवार में सात भाई थे, सभी का विवाह हो चुका था और उनके छोटे-छोटे बच्चे भी थे। परिवार की खुशहाली के लिए और सभी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए सातों भाइयों की पत्नी पिठोरी अमावस्या का व्रत रखना चाहती थी। लेकिन जब पहले साल बड़े भाई की पत्नी ने व्रत रखा तो उनके बेटे की मृत्यु हो गई। दूसरे साल फिर दूसरे बेटे की मृत्यु हो गई। सातवें साल भी जब ऐसा ही हुआ तब बड़े भाई की पत्नी ने अपने बेटे का शव कहीं छुपा दिया। उस समय गांव की कुलदेवी माँ पोलेरम्मा गांव के लोगों की रक्षा करने के लिए पहरा दे रही थी। उन्होंने दुखी माँ को देखकर कारण जानना चाहा।
जब बड़े भाई की पत्नी ने सारा किस्सा सुनाया तो माँ पोलेरम्मा बहुत दुखी हो गई। उन्होंने कहा कि वह उन स्थानों पर हल्दी छिड़क दे जहां उनके बेटों का अंतिम संस्कार किया गया था। तब दुखी माँ ने ऐसा ही किया। जब वह घर लौटी तो उसने देखा कि उसके सातों पुत्र तो जीवित हैं, जिन्हें देखकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। तभी से मान्यता है कि दक्षिण भारत में भाद्रपद मास की अमावस्या को पोलेरम्मा अमावस्या या फिर पिठोरी अमावस्या के रूप में मनाया जाता है। इस दिन हर माँ अपने बच्चों की लंबी आयु के लिए पिठोरी अमावस्या का व्रत रखती हैं। पिठोरी अमावस्या के दिन जिन माँ पोलेरम्मा की पूजा की जाती है वो माँ दुर्गा का स्वरूप ही होती हैं। इसलिए आज के दिन दुर्गा चालीसा का पाठ किया जाता है, चौसठ योगिनियों की पूजा की जाती है और साथ ही सप्त मातृकाओं की पूजा भी की जाती है। अमावस्या का व्रत अधिकतर सुहागिन महिलाएं ही रख सकती हैं। इस दिन व्रत रखने वाली महिलाओं को सुबह जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए। पवित्र नदियों में हो सके तो स्नान करना चाहिए और आज के दिन परिवार के सभी सदस्यों को गंगा जल मिलाकर या पवित्र नदियों में स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करना चाहिए, क्योंकि पीपल के वृक्ष में सभी देवी देवताओं के साथ ही पितरों का भी वास माना जाता है। सूर्य देवता को जल अर्पित करना चाहिए। परिवार के सबसे बड़े सदस्यों के द्वारा सभी पितरों को पिंडदान और तर्पण इस दिन किया जाता है। अमावस्या के दिन भोग लगाने के लिए प्रसाद में खीर, पूरी, पुए या सब्जी आदि बनाई जाती है। अमावस्या की पूजा और पिंडदान ऐसे लोगों को जरूर करना चाहिए जिनके घर में पितृदोष हो या किसी सगे संबंधी का अंतिम संस्कार विधिवत ना हुआ हो, क्योंकि अगर अंतिम संस्कार ठीक से ना हो तो ऐसे में बड़ा भारी पितृदोष लगता है और परिवार में भारी कलह क्लेश रहता है। परिवार में कोई भी काम नहीं बनता है, हर शुभ कार्य में बाधाएं आती रहती हैं। तो पिंडदान करने के लिए आप पितरों के नाम किसी भी ब्राह्मण को या किसी गरीब को अपनी सामर्थ्य के अनुसार कपड़े दें। पूरे कपड़े जैसे कि रुमाल, शर्ट, पैंट, मोजे, जूते, चप्पल, शॉल इत्यादि। मौसम के अनुसार आप कपड़ों का दान करें और अपनी क्षमता के अनुसार कुछ न कुछ दक्षिणा भी आज के दिन देनी चाहिए। कुश ग्रहणी अमावस्या को क्योंकि पिठोरी अमावस्या भी कहते हैं, इसलिए इस दिन चौसठ देवियों की पूजा की जाती है और ये चौसठ देवियां गेहूं के आटे से बनाई जाती हैं। इनके बाद सभी मूर्तियों को एक चौकी पर एक साथ रखा जाता है और बेसन का आटा गूंथ कर उससे इनका श्रृंगार किया जाता है। यानी कि आप बेसन से जितने भी आभूषण जैसे कि हार, चूड़ी वगैरह बना सकते हैं वो आप बनाकर मूर्तियों का श्रृंगार करें। फिर आप पूजा करके माँ दुर्गा और अन्य सभी प्रतिमाओं को सोलह श्रृंगार अर्पित करें। सोलह श्रृंगार में साड़ी, सिंदूर, मेहंदी, कुमकुम, काजल, बिंदी, चूड़ी, चुनरी, ये सब जरूर होना चाहिए। फिर दुर्गा चालीसा का पाठ करके माँ दुर्गा की आरती की जाती है। आरती करने के बाद सभी चौसठ देवियों को आज के दिन भोग लगाया जाता है। इसके बाद पांच ब्राह्मण या पांच कन्याओं को सबसे पहले भोजन कराकर बाद में खुद भोजन ग्रहण किया जाता है। आज के दिन सप्तमातृका की पूजा की जाती है। ये सप्तमातृका सात देवियों से मिलकर बनी है। ये वही सात देवियां हैं जो भगवान शिव की पहली पत्नी माता सती के यज्ञ में समा जाने पर उत्पन्न हुई थी। इन सात देवियों के नाम वैष्णवी, कुमारी, इंद्राणी, ब्रह्माणी, महेश्वरी, वराही और चामुंडी हैं। जो लोग आज के दिन केवल अमावस्या की पूजा करना चाहते हो और उपवास भी रखना चाहते हो, उन्हें हाथ में जल या पुष्प लेकर सुबह संकल्प लेना चाहिए। फिर दिन में आप अपने पितरों के निमित्त जो भी खीर पूड़ी पकवान है वो बनाकर पितरों के निमित्त छत पर कौवों के लिए रखें, आसपास गौ माता को दें, हो सके तो मंदिर में पुजारी जी को भिजवाएं और फिर खुद अपना उपवास रखते हुए रात को पूजा करके आप अपना उपवास तोड़ सकते हैं। इस दिन भूले से भी घर में अशुद्ध भोजन नहीं बनना चाहिए। घर में केवल शुद्ध सात्विक भोजन बनना चाहिए। परिवार के किसी भी सदस्य को नाखून बाल इत्यादि नहीं काटने चाहिए, ना ही शेविंग करनी चाहिए। आज के दिन किसी प्रकार का मांस मदिरा का सेवन आपके घर में नहीं होना चाहिए। खासकर जिन लोगों के घर में हमेशा नुकसान लगा रहता हो, आर्थिक संकट बना रहता हो, परिवार में बहुत ज़्यादा कलह क्लेश रहता हो, परिवार के सदस्यों में आपसी प्रेम ना हो, ऐसे लोगों में घर के किसी बड़े सदस्य को अमावस्या की पूजा करनी चाहिए। यदि रख सके तो उपवास भी रख सकते हैं, नहीं तो केवल आप कुछ जरूरी नियमों का पालन करते हुए पूजा करके आप दान दक्षिणा दे सकते हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही आजकल आप हमारे चैनल पर शिव महापुराण कथा और भागवत कथा का रसपान भी कर सकते हैं।